नमस्कार, आप ये सीधी लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के ज़िले यमुनानगर से। दोस्तों, आप सभी को बता दें, प्यार, इश्क और मोहब्बत एक ऐसी चीज़ होती है जो कि आदमी कुछ भी कर गुजरता है। और जब आदमी प्यार में होता है तो वो अपने घर वालों से, अपने सगे संबंधियों से, अपने रिश्तेदारों से और किसी भी अपने प्यारे से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि उसकी आंखों के सामने सिर्फ वो चेहरा होता है जिससे वो प्यार करता है। और प्यार करने वाले व्यक्ति जो एक दूसरे के लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार हो जाते हैं, कस्में वादे खाते हैं, लेकिन जब प्यार में धोखा मिल जाए, जब जिस व्यक्ति से प्यार किया हो, जिसके लिए वो व्यक्ति सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार हो गया हो, लेकिन उसको जब धोखा मिल जाए तो क्या कुछ मंजर होता है। और धोखा भी ऐसा कि उस पर इस तरह के गलत एलिगेशंस लगा दिए जाते हैं कि वो व्यक्ति मुझसे मुझे कोई सुख नहीं दे पा रहा है, वो मुझसे पैसे डिमांड कर रहा है, वो मुझे इस तरह से प्रताड़ित कर रहा है, तो क्या कुछ बीतेगी। आज एक ऐसा ही मामला हरियाणा के ज़िले यमुनानगर के फर्कपुर से सामने आया है, जिसमें आप सारे लोगों को बताने का प्रयास करेंगे किस तरीके से एक व्यक्ति की आठ साल पहले शादी होती है अपनी प्रेमिका से, जिससे वो बेहद प्यार करता था। उनकी प्यार का ये जो फासला था, ये जो सिलसिला था, इस तरह से प्यार के तरीके से चल रहा था, लेकिन क्या कुछ ऐसा हो जाता है जिसके बाद वो व्यक्ति को प्यार में धोखा मिलता है, उसकी पत्नी किसी और के साथ रहना शुरू कर देती है बिना डिवोर्स के, बिना किसी बात के। हमारे साथ भी व्यक्ति मौजूद हैं, क्या कुछ उनका कहना है उनसे जानते हैं, आइए उनसे बातचीत करते हैं। नमस्कार सर, क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम विकास मनचंदा है।
जी विकास जी, क्या कुछ बताना चाहेंगे, किस तरीके से आपको जो है पत्नी ने आपके ऊपर ये गलत एलिगेशंस लगाए कि आप उनको मां बनने का सुख नहीं दे पा रहे, वो अपने बच्चे नहीं कर पा रहे, क्या कुछ इस तरह की एलिगेशंस लगाई हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे उसके विषय में?
सर मैं सभी भाइयों को सत श्री अकाल बोलता हूँ।
जी
सर मेरा कहना ये है जी, सबसे पहले जो औरतें होती हैं और जो आदमी होता है, सबका समान अधिकार होता है, ठीक है।
जी जी जी
जब कानून होता है सबके लिए समान होता है।
जी
जब सर हम थाने या कचहरी में जाते हैं तो सबसे पहले प्रेफर्ड लेडीज़ की सुनी जाती है बजाय आदमियों के।
जी आप विकास जी, आपके साथ क्या कुछ मामला हुआ है, पहले मैं वो पूरा पूछना चाहूंगा आपसे।
हाँ सर, मेरा ये मामला हुआ है सर, मैंने सन दो हज़ार तेरह में ग्यारह अप्रैल को मैंने गीता शर्मा नाम की लड़की से लव मैरिज करी थी, ठीक है।
जी। जी।
और उसके बाद उसकी जो हमारे बीच में बहुत दो साल तक, डेढ़ साल तक बहुत अच्छा संबंध रहा, जिससे मेरे को ये लगा भी मेरे को अपनी मंजिल मिल चुकी है।
जी। जी।
मगर कुछ दिनों बाद उसके दिमाग में मुझे नहीं पता क्या हुआ क्या नहीं आया, उसने हर तरीके से भी जैसे वो, वो मेरे से संतुष्ट नहीं है या मेरे साथ रहना नहीं चाहती है, वो ऐसी हरकतें करने लगी। कभी मेरी मम्मी के साथ लड़ रही है, कभी मेरे भाई के खिलाफ मेरे को भड़का रही है, कभी कह रही है भाई अपना यहाँ से घर बार छोड़ के अलग रहे, ठीक है।
जी
और इतना कहने के बावजूद भी उसका कुछ नहीं हुआ तो उसने मेरे ऊपर शक शक करना चालू कर दिया। शक भी इतना, शरीर की सफाई करना सबका मानवीय अधिकार होता है, ठीक है।
जी।
अगर मैं अपने शरीर पे थोड़ा सा परफ्यूम पाउडर वगैरह कुछ भी लगाता हूँ तो वो कहती है तू किसी लड़की के साथ संबंध बनाने जा रहा है।
जी।
इतना मेरे को टॉर्चर करने लगी।
मेंटली टॉर्चर किया जाता था। अगर ये परफ्यूम लगा रहे हैं, अगर ये कुछ भी तैयार हो रहे हैं, तो इनकी पत्नी ये शक करती थी कि ये किसी और लड़की से मिलने जा रहे हैं। विकास, क्या कुछ और कहना चाहेंगे, किस प्रकार के और जो है शक बनते हुए नजर आ रहे थे आपको, आपके बीवी को आप पर?
तो शक सर, जैसे अगर मैं डोमिनोज में एज पर मैनेजर की पोस्ट पे जॉब करता था यमुनानगर ब्रांच में, तो आप चाहे पूछ भी सकते हैं।
जी जी जी।
वहाँ पे सर आने में जाने में दस मिनट का फासला है मेरे घर से।
जी।
अगर दस से मेरे बारह मिनट भी हो जाते हैं तब भी वो कहती है तो किसी लड़की से मिलने गया। अब ये सर आप ही बताइए, रात के बारह बजे मेरे लिए कौन सी लड़की बैठी होगी और कौन से ऐसे माँ बाप है जो मेरे लिए लड़की को बिठा के रखेंगे।
जी, फिर इसके बाद क्या कुछ हुआ विकास, किस तरीके से क्या कुछ हुआ, क्या कहना है?
उसके बाद सर उसने दो हज़ार अठारह में सर मेरे ऊपर कोर्ट केस किया, जिसमें मेरे को ये बोला भाई तेरे तेरे क्या कहते हैं बच्चे बच्चे नहीं होते हैं।
हम्म मतलब कि आपको ये पेटेंट किया।
उसने कोर्ट में,
मैं बताना चाहूंगा विकास के ऊपर ये एलिगेशन इनकी पत्नी ने लगाई कि ये जो है मुझे मां बनने का सुख नहीं दे सकते, ये मेरे को प्रताड़ित करते हैं, दहेज के लिए मुझे मारा पीटा जाता है, जिसके तहत मैं इनके साथ नहीं रहना चाहती, मैं इनसे तलाक चाहती हूँ। विकास, क्या कुछ यही बात थी?
सर यही बात थी, मगर मैंने उसको इतनी बात बोला भी भाई अगर तू गलत राह पे चल रही है, मेरा समझाना धर्म है।
जी। जी जी।
और मैंने उसको कहा भी तू जिस जिसके कहने पे आ रही है तो उसको छोड़ दे, मगर उसने मेरे ऊपर कोर्ट केस कर दिया।
जी। जी।
कोर्ट केस करने के बाद और दूसरा मेरी मैंने अपने नाम पे सिम लेके दे रखा था उसको, उस सिम से उसने एक लड़की की, मेरी क्लासमेट थी किसी टाइम, उसकी सारी फ़ोटोएँ सोशल मीडिया पे अपलोड करके मेरे को बदनाम कर दिया, ताकि ये लड़की इसके ऊपर तीन सौ छिहत्तर का केस डलवा के इसको अंदर कर दे और मैं मेरा रास्ता क्लियर हो जाए।
जी। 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 उस लड़की ने आपके साथ फुल प्रूफ प्लानिंग करी कि किस तरह से विकास को फंसाया जा सके।
हाँ, गीता शर्मा ने ऐसे फुल प्रूफ प्लानिंग करी।
जी। जी।
उसके बाद उसने क्या करा मेरे साथ, उसने सा, सारे डॉक्यूमेंट मेरे खिलाफ जो मेरे अलमारी में जितने डॉक्यूमेंट थे, यहाँ तक कि मेरा पासपोर्ट भी, सब कुछ अपने घर पे ले गई।
जी।
और उसके बाद उसने ये केस डाल दिया। केस डालने के बाद पुलिस वालों ने मेरे को बुलाया, बुलाने के बाद उन्होंने मेरे को मारा, भाई तूने लड़की के ऊपर हा, हाथ हाथापाई करी है।
जी। जी। जी।
मारने के बाद मैं उसको तब भी मैंने कहा, मैं कहा चलो जो हो गया हो गया।
जी।
मैं उसको वापस लेने गया तो उसने मेरे को मेरी कुछ नहीं सुनी, कुछ भी नहीं सुनी।
जी।
फिर उसके बाद उसने जो ये आशी नाम की लड़की है उसकी सारी फ़ोटोएँ सोशल मीडिया पे डालने के बावजूद सारी फ़ोटोएँ पेन ड्राइव में डाल के उसके घर पे दे के आ गए, जिस जिसकी वजह से वो लड़की बहुत ज़्यादा परेशान होने की वजह से उसने केस कर दिया भाई ये इस नंबर इस आईडी से भाई मेरी फ़ोटोएँ वायरल हुई हैं।
जी, जी, जी जी।
मगर उस लड़की को इतना नहीं पता था भाई वो नंबर मेरा है।
मतलब कि आपके साथ साथ मैं बताना चाहूँगा कि विकास के साथ साथ विकास की जो फ्रेंड थी, जो कॉलेज फ्रेंड थी, उसको भी डिफेम करने के लिए, उसको भी किस तरह से उसकी छवि ख़राब करने के लिए इनकी जो पत्नी हुआ करती थी, मैं कहना चाहूँगा इनकी जो वाइफ हुआ करती थी, उसने इन पर जो है केस डाला। आप सभी से अनुरोध है वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। क्या कुछ कहना चाहेंगे, कौन सी तारीख थी जो आपको कोर्ट ने आपने जो है मुकदमा डाला था उन्होंने, और कौन सी तारीख को आपको डिसीजन आना था, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
और सर ये मे ये कोर्ट का ऑर्डर है सर, इसमें देखो ये लिखा है फाइल नंबर और डेट ऑफ फीलिंग चौबीस चार दो हज़ार अठारह को सर ये उन्होंने केस फाइल किया था और जिसका डिग्री आई है तेरह दो दो हज़ार बीस को।
जी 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 जी।
मगर इसका खुद का ये कहना है भाई मेरी शादी दो हज़ार तेरह में हुई है अदर जो नीरज डोगरा है उसके साथ, मगर अगर दो हज़ार उन्नीस में अगर उसकी शादी हुई है तो ये मेरे पास उसके उसका जो सा लड़का है जो उसने अब,
जी जी। हम्म जी जी जी। अच्छा, मतलब कि गीता, मैं आपको बता देता हूं कि जो इनकी एक्स पत्नी थी, जो इनकी वाइफ हुआ करती थी, उन्होंने इनसे तलाक की जो डेट आई थी वो ट्वेंटी ट्वेंटी की डेट आई थी, लेकिन हाँ जी हाँ जी बताइए।
और ये ये सर ये उसका जन्म प्रमाण पत्र है जो उसका लड़का है अर्पित के नाम से है सर, आप चेक कर सकते हैं इसमें अर्पित और ये नीरज डोगरा और गीता शर्मा।
जी। जी, गीता शर्मा आपकी पहली वाइफ थी, जो पहली वाइफ आपको क्लेम।
हाँ जी सर।
जी
तो सर ये बयान में भी ये कहती है भी मेरी दो हज़ार उन्नीस में शादी हुई। तो सर मैं ये पूछना चाह रहा हूँ दो हज़ार उन्नीस में ही अगर शादी हुई है और दो हज़ार उन्नीस में ही बच्चा कैसे पैदा हो सकता है?
जी जी।
तो इसका मतलब तो ये है सर दो हज़ार अठारह में इसने शादी करी और दो हज़ार उन्नीस में इसका बच्चा पैदा हुआ।
जी।
तो मेरा सर प्रशासन
जी, आपको ये गीता शर्मा कब छोड़कर गई थी?
ये सर गई थी दो हज़ार अठारह में मार्च के महीने में सर, दो हज़ार अठारह के मार्च के महीने में सर।
जी। तो आप सभी को बता दें कि दो हज़ार अठारह के मार्च के महीने में जो है विकास को बता दें कि गीता छोड़कर चली जाती है। इसके बाद विकास को नहीं पता होता कि गीता कहाँ रहती है। दो हज़ार बीस की जब डेट आती है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो है हाई कोर्ट ने बताया था कि आपको इस तारीख तक का समय दिया जाता है डिवोर्स के लिए, वो उसका वेट नहीं करती है, डिवोर्स नहीं होता है। उससे पहले ही गीता शर्मा किसी और व्यक्ति के साथ शादी करा लेती है। उसके साथ जो है उसको एक बेबी भी कंसीव होता है जो कि दो हज़ार उन्नीस में होता है, जिसकी आप ये सीधी तस्वीरें देख सकते हैं कि उस लड़के का बर्थ सर्टिफिकेट है जिसमें पिता के नाम पर जो है मिस्टर डोगरा का नाम लिखा हुआ है और साथ ही साथ मदर के नाम पर गीता शर्मा का नाम लिखा हुआ है। क्या कुछ कहना चाहेंगे? अभी तक आपका डिवोर्स ही नहीं हुआ था और वो व्यक्ति के साथ मैरिज कर लेती है और उसके साथ जो है संबंध बनाने के बाद उसे एक बेबी भी कंसीव होता है।
और सर वो मैरिज करके गया कि सर मेरा कहना ये है प्रशासन को, अगर कानून सबके लिए समान है तो तो सर ये मैंने एसपी साहब को मैंने एप्लीकेशन दी थी सतारह तारीख को।
जी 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 जी
तो सर ये एप्लीकेशन है सतारह तारीख की मेरी।
जी
अगर यही अगर शादी सर मैंने की होती, अगर मेरे पास बच्चा होता तो अब तक मैं मेरे को इतना कंफर्म है सर पुलिस वाले मेरे को अंदर कर देते इतना करने पे ही।
हम्म जी जी
मगर मेरी एप्लीकेशन को आज चार दिन हो गए हैं, अभी तक मेरे पास पुलिस का कोई कॉल नहीं आई है।
जी तो आप सभी को बताने का प्रयास करेंगे किस तरीके से विकास का ये कहना है कि अगर उसने ये कर्म किया होता, अगर उसने इस तरीके से किया होता तो कहीं ना कहीं पुलिस इस पर तमाम एलिगेशंस लगाकर उन पर स्ट्रिक्ट एक्शन कर देती, लेकिन गीता पर एक्शन क्यों नहीं हुआ? साफ साफ तौर पर विकास का कहना है। विकास, क्या कुछ कहना चाहेंगे? जो हमारी कानून प्रणाली है, जो हमारा संविधान है, जो हमारे लॉज हैं, कहीं ना कहीं महिलाएं उनका यूज कर रही हैं, क्या कहना चाहेंगे?
यूज़ सर इसका महिलाएं महिलाएं जो सी है ना सर बहुत ज़्यादा गंदा यूज़ करती हैं।
जी
सर मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना है, जो आदमी होता है अगर तो बहुत सही चलता है, उसकी हाँ में हाँ मिलाता है।
जी आपने घर बसाने की कोशिश करी थी?
मैंने सर बहुत कोशिश करी, क्योंकि मेरी पहली मैरिज थी और मैंने लव मैरिज करी थी सर।
जी।
कौन नहीं चाहेगा अगर मैंने लव मैरिज करने के बाद
मतलब कि शादी करी, प्रेम विवाह था, तो क्या का धोखा मिला है? आप क्या कहना चाहेंगे?
सर धोखा ही मिला है और क्या है सर, इसमें गुंजाइश तो और कुछ बची नहीं है।
जी
दूसरा सर मेरा कहने का मतलब ये है, अगर किसी ने हमें छोड़ के जाना है तो आपस में बैठ के बातचीत होती है, सुलह होती है सर।
जी
मगर इसका मतलब ये नहीं है भाई ज़माने भर में दूसरे की थू थू करवा दे, ठीक है
जी तो आपको कब ये पता चला कि गीता शर्मा ने शादी कर ली है, उसके बच्चा भी हो चुका है और वो बच्चा सवा डेढ़ साल का है?
सर। मेरे को ये दो हज़ार इक्कीस की जून के महीने में पता लगा, वो भी किसके थ्रू, आशी के थ्रू, जिसमें अभी लास्ट टाइम आपने वीडियो देखी होगी बच्चा अपहरण की कैंप से, तो उससे मेरे को पता लगा, क्योंकि वहाँ पे थाने में ये सारे आ रखे थे,
जी। जी। आपके जो थे सारे मतलब कि संपर्क जो है गीता से टूट चुके थे।
सारे टूट चुके थे सर।
क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या कुछ लोगों से अपील करना चाहेंगे? आपने एसपी साहब को दे दिया, लेकिन सत्रह तारीख से दी हुई एप्लीकेशन है, अभी तक कोई रिवर्ट नहीं आया एसपी साहब का भी, और किसी थाने वाले ने इनसे नहीं पूछा है, बार बार एफआईआर भी लॉन्च नहीं करी है अभी तक। क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या कुछ न्याय की गुहार लगाते हैं आप लोगों तक?
सर मैं ये कहना चाह रहा हूँ, पुलिस प्रशासन अपना काम करती है, मगर जिस स्पीड से पुलिस प्रशासन को अपना काम करना चाहिए सर, उस स्पीड से काम नहीं होता है।
जी। जी।
जब बात हाथ से निकल जाती है उसके बाद पुलिस प्रशासन आती है, उस बात का कोई फ़ायदा नहीं रहता है।
जी। जी।
जिसका सबूत सर ये मेरे पास है, जिसमें गीता शर्मा मेरी आईडी से इस नंबर, ये गीता शर्मा का आधार कार्ड नंबर है, छः सौ चौदह नंबर है सर, ये उसकी बाकायदा फ़ोटो लगी हुई है।
जी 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 जी
ये सिम मैंने उसको अपनी आईडी पे लेके दिया था और इस सिम से ये फ़ोटोएँ वायरल करती थी सर, रिया मन्नू मनचंदा के नाम से आईडी बना के।
जी जी, जो कि आशी की और आपकी फ्रेंड की फोटोएं जो है वायरल की गई हैं।
हाँ हाँ जी सर, ये इस इस नंबर से करती थी और जिसमें इसका पूरा सहयोग ये था भाई मेरे को कोर्ट के थ्रू या पुलिस के थ्रू मेरे को अंदर करा दें और फंसाने की पूरी शादी सर, पूरी।
जी, कहीं ना कहीं आपको फंसाने की साजिश रची गई। जी, तो आप लोगों ने देखा किस तरीके से इस व्यक्ति ने जो है अपनी लव मैरिज की थी, इसे क्या पता था जिस औरत से ये शादी कर रहा है कहीं ना कहीं वो ही इसको फंसाने की सोचेगी। जिस औरत से ये बेइंतहा प्यार करता था, छः साल बाद उस औरत ने इसको ही धोखा दे दिया और कहीं ना कहीं आ इनका जो है एक तरीके से डिफेम भी करने की कोशिश की गई। आप सभी से अनुरोध है वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आखिरी में क्या कुछ कहना चाहेंगे विकास साहब?
सर मैं आखिरी में ये कहना चाहूँगा, अगर मेरे जैसे कोई भी मेरा वीर भाई जो भी है, जो मेरे को अच्छी से जानता है, क्योंकि यमुनानगर में ऐसा कोई बंदा नहीं है जो मेरे को ना जानता हो, मेरी हाथ जोड़ के प्रार्थना, अगर ऐसी कोई लेडीज़ आपके परामर्श आती है तो आप बेझिझक जाके अपने कोर्ट में या अपने जो पुलिस अधिकारी है उनसे बात कीजिए, अगर कोई सहयोग।
जी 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 हम्म ने देखा किस तरीके से विकास जो कि बेइंतहा मोहब्बत गीता से करता था, शादी के छह साल बाद गीता बिना बताए उसको छोड़कर चली जाती है और इनको दो हज़ार बीस में पता चलता है जिस लेडी से इन्होंने डाइवोर्स भी नहीं लिया वो किसी और व्यक्ति के साथ जाकर प्रेम संबंध बनाती है, एक बेबी उनको उनसे होता है और कहीं ना कहीं जो गलत एलिगेशंस है ऐसा विकास का कहना इन पर लगा दिए जाते हैं। खैर कहते हैं कि प्यार एक ऐसी चीज़ है जो कि हमें कुछ भी कर गुजरने को देखती है, लेकिन विकास को जो है इनका कहना है कि इनको इस प्यार में धोखा मिला है। खैर अब मुझ स्वयं को दे दीजिए इजाज़त। तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे I B N twenty four के साथ। नमस्कार।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।